भारत में इंडस्ट्रियल कंप्रेसर बनाने वाली टॉप कंपनी कॉम्पटेक के सीईओ हमारे साथ हैं विनोद सिंह जी राठौड़। राठौड़ साहब, आप अब तक जो है कंप्रेसर बनाते रहे बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्री के अंदर जो काम आने वाले, और अब आप अचानक से जो ये ईवी स्कूटी है, इलेक्ट्रिक स्कूटी है, ईवी व्हीकल, उसके फील्ड में भी उतर गए, तो बताएंगे अपने बारे में उस पर ईवी के बारे में।
अभी आने वाला टाइम अगले समझो 2030 के तीस के बाद में तो आपको ये जो आईसी इंजन जो इसको टू व्हीलर है वो कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। और इंडिया जो है वर्ल्ड का largest two wheeler user country है, तो स्कोप बहुत ही बड़ा है इंडिया के अंदर। और हमको आशा है कि इलेक्ट्रिक टू व्हीलर बिजनेस में हम लोग काफ़ी अच्छा कर पाएंगे।
अच्छा, इसमें आप कितने मॉडल लॉन्च कर रहे हैं अभी?
फ़िलहाल तो एक मॉडल लॉन्च किया है और आने वाले टाइम में हर छः महीने साल भर में एक नया मॉडल हम लोग लॉन्च करेंगे और जो भी मॉडल होगा हमारा वो बेस्ट मॉडल होगा।
तो और इसके अंदर मतलब क्या आप मतलब वो जो मार्केट के अंदर जितने भी लोग हैं ये ईवी जो बन रहे हैं, स्कूटियाँ बन रही है, इसमें आपकी में कोई खास डिफरेंस रहेगा?
एक्चुअली हमारा जो बैकग्राउंड है, हमारे कोर जो स्ट्रेंथ हमारी है वो मैन्युफैक्चरिंग है, तो हमारे लिए EV scooter बनाना कोई बड़ी चैलेंज नहीं है हमारे लिए। मतलब जो भी हम लोग ऑलरेडी पच्चीस तीस साल से कंप्रेसर इंडस्ट्री में है और मैन्युफैक्चरिंग लाइन में है, तो और ऑलमोस्ट स्कूटर और हम लोग जो एयर कंप्रेसर बना रहे हैं तो टेक्नोलॉजी करीब करीब जो अंदर यूज़ होती है वो सेम है। तो हमारे लिए इतना कोई टफ नहीं है स्कूटर बनाना। तो इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि जो हमारा जो एग्जिस्टिंग जो बिजनेस मॉडल है उसी में सेट हो रहा है, तो टू टू व्हीलर बनाने का स्टेप लिया हमने।
करण राठौड़ जी, आपकी ये जो ईवी स्कूटी है तो सबसे पहले तो इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो बताइए।
आ, इसमें स्पेसिफिकेशंस में तो ये चीज़ है कि हम लोग इसको स्टैंडर्डाइज करना चाहते थे, जो भी स्टैंडर्ड कंपनीज दे रही है उसको थोड़ा दस परसेंट ऊपर सेट करना चाहते थे। तो जितनी भी चीज़ें हमने रखी जैसे बैटरी कैपेसिटी, तो इसका जो रेंज है वो 135 किलोमीटर की रेंज है, बाकी कंपनी 110 किलोमीटर देती है। फिर इसका स्पीड जो है, पिकअप जो है ज़ीरो टू फोर्टी किलोमीटर की स्पीड ये पकड़ती है तीन पॉइंट तीन सेकेंड के अंदर। हाई लोड है, आप हिली एरिया में जाओ, आप पहाड़ों पे चढ़ाओ, कहीं भी चढ़ाओ, ये आराम से आसानी से चढ़ जाएगी। इवन दो तीन लोग लोग बैठ जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्लस इसमें हम लोग टाटा जो सेल यूज़ करता है वो सेम सेल यूज़ कर रहे हैं इसमें। तो बैट, बैट, बैटरी की सेफ्टी हम हम लोगों ने टॉप प्रायोरिटी रखी है इसमें। और देखा जाए तो आप इसमें एंटी थेफ्ट लॉकिंग सिस्टम है, जिससे अगर कोई चोरी कर रहा हो या कोई छेड़छाड़ कर रहा हो तो अलार्म बजने लगेंगे। और बूट स्पेस इसमें, मतलब जो डिक्की का स्पेस है आप देखोगे बत्तीस लीटर है, दो हेलमेट आ जाएंगे इसमें। तो यूटिलिटी के हिसाब से काफ़ी अच्छा है, आप सिलेंडर भी आगे रख सकते हो। प्लस इसमें डिस्क ब्रेक है आगे पीछे। तो पावर के हिसाब से और यूटिलिटी के हिसाब से अगर फैमिली स्कूटर किसी को चाहिए तो ये बेस्ट स्कूटर है।
अच्छा करण जी, मुझे ये बताइए कि कोई आदमी आपकी एजेंसी लेना चाहे तो उसका क्या प्रोसेस रहेगा?
हाँ हाँ।
उसका प्रोसेस ऐसा है कि आप एक तो इसमें इन्वेस्टमेंट हमने बहुत कम रखा है अभी, इनिशियली फिफ्टीन लाख रखा है, जो ऑटोमोबाइल सेक्टर के हिसाब से काफ़ी कम है, बट इवेंचुअली वो बढ़ेगा। फिफ्टीन लाख में इन्वेस्टमेंट में हमारी हमें कोई डिपॉजिट नहीं उसमें उसमें आपका गाड़ी आएगी, प्लस आपके शोरूम के इंटीरियर के खर्चे होंगे, आपके स्पेयर पार्ट्स आप रखोगे उसके खर्चे होंगे, हेलमेट्स वगैरह हो गई, एसेसरीज होगी, ऐसे कई सारी चीज़ें जो आप रखोगे। जो एक्चुअल जो अमाउंट है वो आपको आपके लिए ही देना है, तो इसमें कुछ ऐसा डिपॉजिट नहीं है, बट इनिशियल खर्चा काफ़ी कम है, इन्वेस्टमेंट काफ़ी लो है, तो हर कोई इसको कर सकता है।
मतलब पंद्रह लाख के अंदर आप गाड़ियाँ कित, कितनी गाड़ियाँ भेज देंगे?
इसमें दस से बारह गाड़ियाँ आ जाएंगी, आपके स्पेयर पार्ट आ जाएंगे, आपका शोरूम का इंटीरियर का खर्चा हो जाएगा, आपका शोरूम भी आप, आप जो रेंट करेंगे उसका भी खर्चा आएगा, तो वो भी मतलब सारी चीज़ें आ गई उसमें पंद्रह लाख के अंदर अंदर।
अच्छा, पंद्रह लाख रुपए के अंदर आप दस बारह गाड़ियाँ दे देंगे, स्पेयर पार्ट्स दे देंगे, प्लस जो शोरूम का इंटीरियर जो खर्चा होता है वो भी हो जाएगा।
राइट
पंद्रह लाख इन्वेस्टमेंट में मतलब इलेक्ट्रिक स्कूटर की एजेंसी कोई भी आदमी शुरू कर सकता है।
राइट राइट और ये बूमिंग बिजनेस है अभी, आप जितने भी पेट्रोल व्हीकल है वो सब धीरे धीरे शिफ्ट हो रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर, और इस मार्केट का ग्रोथ थ्री मतलब हर साल तीन गुना बढ़ता है, तो ये मतलब ग्रोइंग बिजनेस है। आप इसमें आपके कहीं और इन्वेस्ट करो, इससे चाहे ग्रोइंग बिजनेस में इन्वेस्ट करो तो आपको रिटर्न आपको बहुत जल्दी मिल जाएंगे। और इसका वायबिलिटी आप बीस पंद्रह से बीस व्हीकल आप महीने के बेचो ना तो आपके खर्चे भी निकल जाएंगे और आपका एक से डेढ़ लाख का प्रॉफिट निकल जाएगा उसमें।
करण जी, सबसे बड़ी जो समस्या है, मैंने कई जो ईवी के जो एजेंसियां हैं उनसे बात की, कई आसपास मैंने देखा बंद भी हुई है, तो ये बड़े ब्रांड के आगे आप मतलब किस तरह से उनको कम्पीट कर पाओगे?
हाँ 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 देखिए, जो बंद हुई है ना उसमें आ, कुछ सब्सिडी का प्रॉब्लम किया था लोगों ने, और उसके फ़ाइन्स इतने ज़्यादा आ गए थे कि वो लोग उन लोगों को बंद करना पड़ गया। तो प्रॉब्लम वहाँ थी कि उन लोगों ने कुछ घोटाले किए थे और उसकी वजह से सब्सिडी सब्सिडी भी ले ली थी, तो प्रॉब्लम वो थी, बंद बंद होने का रीज़न वो था। और दूसरा रीज़न ये था कि लोग हाई स्पीड ये हाई स्पीड व्हीकल चालीस की स्पीड वाले लो स्पीड बोल के दे रहे थे, तो वो भी एक प्रॉब्लमेटिक है, पुलिस पकड़ती है, फ़ाइन करती है, कई सारी चीज़ होती है, पर हमने ऐसा कुछ नहीं किया। ये ये एक्चुअल नंबर प्लेट वाली का व्हीकल रहेगा, आपका प्रॉपर नंबर प्लेट बनेगा, इसका आरटीओ रजिस्ट्रेशन होगा, सारी चीज़ें होंगी। और कम्पीट करने के हिसाब से हम लोग जो बात कर रहे हैं, हम लोग सारा कुछ इन हाउस प्रोडक्शन बनाने का पूरा प्लान कर रहे हैं। तो जैसे मोटर हो गई, चेसी हो गई, प्लास्टिक पार्ट्स हो गए, ये सब बनाने का हमारा इंटीरियर प्लान है पूरा। तो इससे हम लोगों का जो कॉस्ट है वो कॉस्ट इफेक्टिवनेस आ जाएगा, प्लस हम लोग क्वालिटी पे पूरा फोकस कर रहे हैं। तो धीरे धीरे जैसे आपने लिया, आपको अच्छा लगा, आपने चार लोगों को बताया, तो इस तरीके से हम लोग डेवलप करना चाह रहे हैं।
तो आ, सुना आपने, आप कॉम्पटेक स्कूटी के जो आप डायरेक्टर हैं और आपने इसकी सारी जो खासियत है, टेक्निकल चीज़ें हैं, उसकी जानकारी दी है और साथ ही ये भी बताया कि यदि आप लोग इसकी एजेंसी लेना चाहें कोई व्यापार के लिए तो किस तरह से आप इनसे एजेंसी ले सकते हैं। इनका नंबर भी हम डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख देंगे ताकि आप इनकी कंपनी के जो मार्केटिंग टीम है उससे आप संपर्क करके इनसे एजेंसी ले सकते हैं और अपना कोई व्यापार कर सकते हैं। धन्यवाद।